हेलो फ्रेंड्स, वेलकम आपके अपने यूट्यूब चैनल HRclasses में। आज का जो लेक्चर होने वाला है वह डाइजेस्टिव सिस्टम पार्ट टू होने वाला है। सो, जिन्होंने digestive system MCQ सीरीज का पार्ट वन नहीं देखे हैं वो आप सबसे पहले पार्ट वन को देखिए, उसके बाद पार्ट टू को देखिए। सो, चलिए बिना लेट किए स्टार्ट करते हैं। आज का जो आपका पहला क्वेश्चन है कि सामान्य व्यक्ति में सौ मिली रक्त में कोलेस्ट्रॉल स्तर किसके बीच रहता है, यानी कि सौ मिली रक्त में कोलेस्ट्रॉल का स्तर किसके बीच में रहता है। सो रहता है आपका सौ से डेढ़ सौ milligram. So option C will be right answer, सौ से डेढ़ सौ मिलीग्राम। चलिए देखते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका बयालीस नंबर क्वेश्चन है, पौधे जो अपना खाद बना सकते हैं कहलाते हैं। मतलब जो अपना फूड खुद बना सकते हैं उनको क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं autotroph. So option A will be right answer, autotrophs. चलिए देखते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो तैंतालीस नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा लार यानी जो आपका लार है सलाइवा का लाभ नहीं है। यहाँ पर देखिए वर्ड आया हुआ है नहीं है। देखिए यह निगलने में मदद करता है, लाभ का फायदा है। दूसरी बात कि यह शरीर में आरबीसी की वृद्धि करती है, या आपका लार की फायदा नहीं है। So option B will be right answer. देखिए आरबीसी को बोलते हैं red blood, red blood corpuscles. इसका जो फॉर्मेशन होता है वो आपका बोन मेरो में होता है, यानी कि अस्थि मज्जा में। लेकिन भ्रूण अवस्था के केस में, भ्रूण अवस्था में आपका या लीवर में होगा। कहाँ पर होगा? लीवर में। और लीवर जो है मानव शरीर का सबसे बड़ा ग्लैंड है। मानव शरीर का जो सबसे बड़ा ग्रंथि है वह आपका कौन है? लीवर है। लीवर से आपका बाइल जूस का सिक्रेशन होता है। किसका? बाइल जूस का, यानी पित्त रस का। पित्त रस का जो नेचर होता है वह आपका बेसिक होता है, मतलब कि वह आपका क्षारीय होता है। आरबीसी जो आपका स्प्लीन है, स्प्लीन को आरबीसी का कब्रगाह बोलते हैं, सॉरी कब्रगाह। आपका जब मलेरिया डिजीज होगा तब आपका जो स्प्लीन है वह आपका इफेक्टेड होता है। चलिए देखते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है चौवालीस नंबर क्वेश्चन कि एंजाइम होते हैं, यानी एंजाइम क्या है। सो एंजाइम आपके प्रोटीन्स होते हैं। So option B will be right answer, proteins. देखिए all enzyme, all enzyme are protein, मतलब जितने भी एंजाइम हैं सब के सब प्रोटीन हैं, but all protein are not enzyme.
are not enzyme. मतलब कि जितने भी आपके एंजाइम हैं सारे के सारे एंजाइम प्रोटीन होते हैं, लेकिन सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं। चलिए देखते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो पैंतालीस नंबर है, यकृत कई कार्य करता है, उनमें से एक कार्य है ग्लाइकोजनो उत्पत्ति। So option C will be right answer, glycogeno उत्पत्ति। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है छियालीस नंबर कि सर्प के बीस दंत हैं, यानी कि जो सांप में आपका जो बीस का दांत होता है वह कौन है? सो वह होता है जंभिक दंत। So option A will be right answer, जंभिक दंत। सर्प में पारोटिड ग्लैंड पॉइजन ग्लैंड में चेंज होता है, तो सांप में आपका कौन सा ग्लैंड पॉइजन ग्लैंड में चेंज होता है? Parotid gland, parotid gland. चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत में यूरिया का संश्लेषण होता है, यानी कि यकृत में यूरिया का संश्लेषण होता है तो वह होता है आपका अर्निथिन चक्र द्वारा। So option D will be right answer, ornithine चक्र। देखिए यूरिया आपका पहला कंपाउंड है जिनको लैब में तैयार किया गया था, और जो उनके तैयार करने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था होलर। और यूरिया का जो केमिकल फार्मूला होता है वह होता है N H two C O N H two. जो यूरिया है इसमें छियालीस प्रतिशत आपका नाइट्रोजन पाया जाता है। चलिए देखते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन, अड़तालीस नंबर जो क्वेश्चन है आपका, जंतु का कौन सा अंग वसा को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है? यानी जंतु का कौन सा अंग है जो वसा को तोड़कर क्या उत्पन्न करता है? कोलेस्ट्रॉल को। सो वह अंग है आपका यकृत यानी liver. So option D will be right answer, liver. और लीवर से आपका एक जूस निकलता है जिसे बोलते हैं बाइल जूस। यकृत के स्टडी को बोलते हैं हिपेटोलॉजी। क्या बोलते हैं? हिपेटोलॉजी। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उनचास नंबर, अमीबा अपना आहार किस प्रक्रिया से ग्रहण करता है? यानी कि अमीबा जो अपना आहार किस प्रक्रिया से ग्रहण करता है, सो वह करता है जीवद्रव कुंचन से। So option B will right answer, जीवद्रव कुंचन। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास नंबर क्वेश्चन, मनुष्य को रोटी चबा चबाने पर मीठा क्यों लगता है? यानी जब हम लोग रोटी को चबाते हैं तो मीठा क्यों लगता है? क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जो होता है वह आपका शर्करा में चेंज होने लगता है। So option A will be right answer. चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि पित्त स्रावित होता है, यानी पित्त कहाँ से निकलता है? सो आपका लीवर से निकलता है। So option D will be right answer. और जो आपका पित्त होता है वह बेसिक होता है, यानी कि वह क्षारीय होता है। क्या होता है? क्षारीय होता है। और क्षारीय के लिए जो पीएच मान होना चाहिए वह सात से अधिक होना चाहिए। यदि पीएच मान आपका सात से कम है तो वह एसिड हो जाएगा, और यदि सात से ज़्यादा है तो वह बेस हो जाएगा, और सात के बराबर है तो वह आपका न्यूट्रल हो जाएगा, उदासीन हो जाएगा। पीएच स्केल को जो डिजाइन किया गया था वो सॉरेंस के द्वारा, किन के द्वारा? सॉरेंस के द्वारा। प्लस पीएच स्केल में जो रेंज होता है वह जीरो से लेकर आपका फोर्टीन तक होता है। देखिए इसको डिवीजन को समझिए, आपका जीरो से स्टार्ट होगा और फोर्टीन में समाप्त होगा। तब सात में आपका न्यूट्रल है, क्या है? न्यूट्रल। यदि सात से आप जितना नीचे जाइएगा आपका एसिडिक कैरेक्टर बढ़ते जाएगा, और अगर आप सात से ऊपर जाइएगा तो आपका बेसिक कैरेक्टर बढ़ते जाएगा। मतलब कि सबसे कम एसिडिक नेचर जो होगा वह जीरो, यदि पीएच मान जीरो हो जाए तब, और यदि सबसे अधिक जो बेसिक कैरेक्टर होगा यानी सबसे अधिक जो क्षारीय होगा उसका पीएच मान आपका फोर्टीन होगा। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, और देखिए छोटी आंत में भोजन जो होता है पूर्ण रूप से पाचन होता है, यानी कि भोजन का पूर्ण रूप से पाचन कहाँ पर होता है? छोटी आंत में। और भोजन का अवशोषण भी कहाँ होता है? छोटी आंत में। लेकिन भोजन आपका पचना कहाँ से शुरू होता है? पचना जो स्टार्ट होता है वो आपका मुंह से शुरू हो जाता है, ठीक है। मुंह में, आ, मुंह के बाद आपका जाएगा स्टोमक में, यानी पेट में जाएगा, और पेट में अप्रोक्सली चार आवर्स तक भोजन रहते हैं। चलिए देखते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो बावन नंबर क्वेश्चन है, भोजन का पाचन निम्न अंग में प्रारंभ होता है, यानी कि भोजन का जो पचना है वह कहाँ से स्टार्ट होता है? सो आपका स्टार्ट होता है मुंह में। So option A will be right answer, मुंह। यकृत से देखिए बाइल जूस निकलता है। यकृत के स्टडी को हिपेटोलॉजी बोलते हैं, हिपेटोलॉजी बोलते हैं। और यकृत जो है इसमें आपका यूरिया का सिंथेसिस होता है। आंत में आपका ई कोलाई नामक बैक्टीरिया पाया जाता है। पेट में जो आपका भोजन रहता है वह चार आवर तक रहेगा। कितना आवर तक? चार आवर तक। चलिए देखते हैं फ्रेंड इसका एक्सप्लेनेशन। मनुष्य के मुख में सलाइवरी ग्लैंड पाया जाता है। तो सलाइवरी ग्लैंड कहाँ पाया जाता है? मुख में, जिससे लार स्रावित होती है। तो लार कहाँ से निकलती है? सलाइवरी ग्लैंड से। और लार में आपका एक एंजाइम होता है जिसका नाम है टायलिन, और यह क्या करता है कि स्टार्च को आपका ग्लूकोज में चेंज कर देता है, यानी कि कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में जो चेंज करता है उसको बोलते हैं, वह कौन सा एंजाइम रहता है? कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में आपका जो चेंज करने वाला एंजाइम है उसको बोलते हैं टायलिन। और जो आपका टायलिन है वह आपका सलाइवरी ग्लैंड से निकलता है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन।
सिलेबरी ग्लैंड तीन जोड़े होते हैं। सिलेबरी ग्लैंड टोटल कितने होते हैं? तीन जोड़े, यानी टोटल संख्या हो गया छः, जिसमें से एक है आपका पेरोटाइड ग्लैंड, सबसे बड़ा ग्रंथि है। और जो आपका सिलेबरी ग्लैंड में सबसे बड़ा ग्लैंड कौन सा है? पेरोटॉइड ग्लैंड। और यही पेरोटॉइड ग्लैंड क्या होता है कि आपका जो सांप वगैरह होता है उसमें पॉइजन ग्लैंड में चेंज हो जाता है। चलिए देखते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका तिरपन नंबर क्वेश्चन है, प्रचुर मात्रा में खाद्य प्रोटीन के दो ज्ञात स्रोत निम्नलिखित में से कौन से हैं? सो उसके दो ज्ञात स्रोत जो है वह है सोयाबीन और मूंगफली। So option C will be right answer, soybean और मूंगफली। चलिए देखते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन, लार किसके पाचन में सहायक होता है? सो लार जो आपका स्टार्च के पाचन में सहायक होता है, क्योंकि लार में जो आपका एंजाइम पाया जाता है वह होता है टाइलिन। कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन। और टाइलिन आपका स्टार्च को ग्लूकोज में चेंज करता है। और ये जो चलिए देखते हैं फ्रेंड एक्सप्लेनेशन इसका। प्रोटीन का पाचन कहाँ से शुरू होता है? आमाशय से आपका प्रोटीन का पाचन शुरू होता है। लाइपेज वसा का पाचन में सहायक होता है, यानी वसा के पाचन में कौन मदद करता है? लाइपेज। वसा का पाचन मुख में प्रारंभ होता है, यानी मुख से ही स्टार्ट हो जाता है वसा का पाचन। चलिए देखते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका संतावन नंबर क्वेश्चन सॉरी पचपन नंबर क्वेश्चन है कि आहार में लवण का प्रमुख उपयोग क्या है? सो आहार में जो लवण का प्रमुख उपयोग है कि भोजन के पाचन के लिए आक्षेपित अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक एसिड लघु मात्रा में उत्पन्न करना। So option B will be right answer. चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है छप्पन नंबर, जीवित संसार सॉरी निम्नलिखित में से कौन पशु रुधिराहारी है? यानी कौन सा पशु आपका रुधिराहारी है? सो वह है आपका मच्छर। रुधिर रुधिराहारी किनको बोलेंगे? कि वैसे पशु जिनका आहार ब्लड होता है उसे बोलते हैं रुधिरहारी। जो ब्लड वगैरह को कंज्यूम करता है वैसे जानवर को या फिर वैसे पशु को क्या बोलेंगे? रुधिरहारी या फिर रुधिराहारी। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो संतावन नंबर क्वेश्चन है, जीवित संसार में सबसे प्रचुर एंजाइम है। सो जो जीवित संसार में सबसे प्रचुर एंजाइम है उसको बोलते हैं rubisco. So option A will be right answer, rubisco. चलिए देखते हैं फ्रेंड इसका एक्सप्लेनेशन। जीवित संसार में सबसे प्रचुर एंजाइम रूबिस्को है या हर प्रकाश संश्लेषी जीव में होते हैं, यानी रूबिस्को आपका हर एक प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव में होते हैं। जो आपका प्रकाश संश्लेषण है सबसे ज़्यादा आपका रेड में होगा, सबसे ज़्यादा कौन सा कलर में? रेड कलर में। और जो सबसे कम होगा वह आपका ग्रीन कलर में सबसे कम होगा।
देखिए फ्रेंड्स, इन्वर्टेज एवं जाइमेज एंजाइम किण्वन की क्रिया में सहायक होता है। तो किण्वन की क्रिया में कौन-कौन सहायक होता है? इन्वर्टेज और जाइमेज एंजाइम। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका नेक्स्ट क्वेश्चन अंठावन नंबर कि पूतिजीवी वे जीव हैं जो आहार के लिए निर्भर करते हैं। यानी पूतिजीवी किस पर निर्भर करते हैं आहार के लिए? स्वनिर्भर करते हैं मृत और क्षयमान सामग्री, सामग्री पर। So option C will be right answer. देखिए पूतिजीवी किसको बोलते हैं? स्पेरोफाइट को बोलते हैं पूतिजीवी। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उनसठ नंबर क्वेश्चन, अमाशय ग्रंथियां की पेप्सिन सर्वाई कहाँ, सॉरी अमाशय ग्रंथियों की पेप्सिन सर्वाई कोशिकाएं हैं। सो पेप्सिन सार्वी जो कोशिकाएं हैं वह है आपका मुख कोशिकाएं। So option C will be right answer, मुख कोशिकाएं। चलिए देखते हैं फ्रेंड साठ नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लाइकोजोन को, सॉरी ग्लाइकोजिन को ग्लूकोज में चेंज करता है। यानी कि ग्लाइकोजिन को ग्लूकोज में कौन चेंज करता है? सुबह होता है यकृत यानी liver. So option A will be right answer. देखिए किडनी जो होता है आ, इनका जो है फंक्शनल यूनिट है इसको बोलते हैं नेफ्रॉन। क्या बोलते हैं? नेफ्रॉन। फेफड़ा कभी आराम नहीं करता है, कभी आराम नहीं करता है। प्लस फेफड़ा जिससे ढके होते हैं उसको बोलते हैं पेरिकार्डियम। मलेरिया डिजीज यदि हो जाएगा तो आपका जो स्प्लीन है यानी कि जो तिल्ली है वह आपका इफेक्ट हो जाएगा। और आपका लीवर से बाइल जूस का सिक्रेशन होता है, मतलब पित्त रस का जो सिक्रेशन होता है वह बाइल जूस से। प्लस बाइल जूस लीवर से निकलने के बाद सिस्टिक डक्ट के माध्यम से वह आपका पित्ताशय में जमा हो जाता है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स उसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि मनुष्य के फेफड़ों की संख्या दो होते हैं। मनुष्य में कितने फेफड़े होते हैं? दो होते हैं। प्लस जो फेफड़े होते हैं मनुष्य में वो आपका चार चैम्बर वाले होते हैं। कितने चैम्बर वाले? चार चैम्बर। इसमें दो अलिंद होते हैं और दो निलय होते हैं। दो अलिंद और दो निलय। सो दो अलिंद होते हैं और दो निलय होते हैं। जो आपके मछली हैं, जो फिश होते हैं, इनमें जो चेम्बर पाए जाते हैं यानी जो फेफड़े में जो कोष्ठ पाए जाते हैं वह दो होते हैं। कितने होते हैं? दो। और फिश का जो जो फेफड़ा है आपका, जो लंग्स है, उसमें ओनली आपका इम्प्योर ब्लड ही पंप होता है, यानी कि केवल अशुद्ध ब्लड ही आपका पंप होता है। इसको याद रखिएगा फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए तिल्ली, तिल्ली को क्या बोलते हैं? रक्त बैंक भी कहा जाता है। चलिए देखते हैं फ्रेंड जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इकसठ नंबर कि बिना एंजाइम वाला पाचक रस है। सो बिना एंजाइम का जो पाचक पाचक रस है वह है आपका पीत। पीत का सिक्रेशन कहाँ से होता है? लीवर से होता है। और सिस्टिक डक्ट के माध्यम से यह कहाँ पर चले जाते हैं? आपके जो पित्ताशय में चले जाते हैं। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका बासठ नंबर क्वेश्चन कि स्तनधारी इसमें यूरिया बनाते हैं। कि स्तनधारी इसमें यूरिया किसमें यूरिया बनाते हैं? सो आपके लीवर में यूरिया बनाते हैं। So option D will be right answer on liver. देखिए फलिहा या फिर तिल्ली को बोलते हैं ब्लड बैंक। क्या बोलते हैं? Blood bank. इनका जो एसआई यूनिट है इसको बोलते हैं नेफ्रॉन, यानी गुर्दा की जो एसआई यानी कि फंक्शनल यूनिट है उसको बोलते हैं नेफ्रॉन। और गुर्दे की संख्या कितनी होती है हमारे शरीर में? दो होती है। प्लस जो आपका मुख्य उत्सर्जन अंग जो है वह आपका किडनी ही है। किडनी एक दिन में 180 लीटर ब्लड को फिल्टर करती है, जिसमें से अप्रोक्सीमेटली डेढ़ लीटर मूत्र को तैयार कर पाती है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इसका एक्सप्लेनेशन। किडनी में यूरिया आपका क्या होता है? छनता है, ठीक है। यकृत शरीर के ताप को कंट्रोल करता है, यानी नियंत्रित करता है। तो शरीर के ताप को नियंत्रित कौन करता है? यकृत। यकृत में आपका कौन सा विटामिन का निर्माण होता है? विटामिन के का। और विटामिन के जो है आपका वह ब्लड क्लोटिंग में मदद करते हैं। मनुष्य का जो मुख्य उत्सर्जी अंग है वह आपका क्या है? किडनी है, यानी वृक्क है। वृक्क के बाहरी आवरण को क्या बोलते हैं? पेरिटोनियम। क्या बोलते हैं? पेरिटोनियम। और हृदय के बाहरी आवरण को क्या बोलते हैं? पेरिकार्डियम। पलिहा में आरबीसी का सॉरी पलिहा को आरबीसी का कब्रगाह भी कहते हैं। सो आरबीसी का कब्रगाह किसे बोलते हैं? पलिहा को। और आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? बोन मेरो में। यदि आप भ्रूण अवस्था में हैं तब इनका निर्माण होता है लीवर में। और आरबीसी का जो जीवन काल होता है वह अप्रोक्सीमेटली 120 डेज होता है। प्लस आरबीसी को एरिथ्रोसाइट भी बोलते हैं। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरसठ नंबर क्वेश्चन कि इलियम किसका भाग है? सो इलियम जो आपका होता है छोटी आंत का भाग है, और छोटी आंत में ही आपका पूरी तरह से भोजन पचता है। देखिए ड्यूडेनम तथा जेजेनम भी आपका किसका पार्ट है? छोटी आंत, छोटी आंत का पार्ट है। और जो छोटी आंत की लंबाई है यानी कि आपका माउथ से लेकर जो कंप्लीट छोटी आंत की जो लंबाई यानी कि पूरे जो डाइजेस्टिव सिस्टम की जो लंबाई है वो आपका है अप्रोक्सीमेटली नौ मीटर।
अग्रपाद की मेखला को अंश मेखला या फिर वच कहते हैं। तो अग्रपाद की मेखला को क्या बोलते हैं? अंश मेखला या फिर वच बोलते हैं। इसमें कितनी हड्डी पाई जाती है? इसमें चार हड्डी पाई जाती है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है चौसठ नंबर कि दूध का धवल रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? सो दूध में जो धवल रंग होता है वह केसिन की उपस्थिति के कारण होता है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, कैरोटीन प्रोटीन के कारण गाय का जो दूध होता है वह आपका कौन सा रंग दिखाई देता है? पीला रंग दिखाई देता है। एल्बुमिन रक्त प्रोटीन है। एल्बुमिन क्या है आपका? एक रक्त प्रोटीन है जो क्या करता है? रक्त को गाढ़ा बनाए रखता है। और जो आपका रक्त है वह एक प्रकार का कनेक्टिव टिश्यू है। क्या है आपका कनेक्टिव टिश्यू? देखिए जो ब्लड है यानी जो रक्त है, इनके जो चार प्रकार के होते हैं, वो, ये, B, A B. A B को बोलते हैं यूनिवर्सल एक्सेप्टर। यूनिवर्सल एक्सेप्टर मतलब कि कोई भी ब्लड ग्रुप को एक्सेप्ट कर लेंगे। और वो माइनस को बोलते हैं यूनिवर्सल डोनर। और ये जो ग्रुप है कि चार प्रकार के होते हैं, इनको डिस्कवर किया गया था कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंसठ नंबर क्वेश्चन, मानव शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है, यानी मानव शरीर की जो सबसे कठोर पदार्थ है वह कौन सा है? सो वह है आपका दंतवलक या फिर enamel. So option A will be right answer. देखिए शरीर की जो सबसे लंबी हड्डी है वह कौन सी है? फीमर की हड्डी। कहाँ पाई जाती है? जांघ में। शरीर की जो सबसे मजबूत हड्डी है वह कौन सी हड्डी है? जबड़े की हड्डी। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, एंजाइम क्या होते हैं? सो एंजाइम आपके प्रोटीन होते हैं। So option C will be right answer, protein. चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सांकेतिक संबंध लाइकेन निर्मित करता है? यानी कौन सा संबंध आपका लाइकेन निर्मित करता है? सो एल्गी और फंगस जो होता है वह आपका लाइकोन, लाइकेन को निर्मित करता है। और एल्गी और फंगस के बीच में जो संबंध होता है उसको बोलते हैं हेलोटिज्म। क्या बोला जाता है? हेलोटिज्म। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, मूल परजीवी के रूप में व्यवहार करने वाला पौधा कौन है? सो वह है आपका कष्टकूटा। So option C will be right answer, कष्टकूटा। देखिए कष्टकूटा में कुछ एग्जाम्पल है जैसे अमरबेल, आकाश बेल, अगरबत्ती, ये सब क्या है आपके परजीवी जड़ हैं। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उनसठ, उनहत्तर नंबर क्वेश्चन कि यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होता है। सो यकृत और मांसपेशियों में जो ऊर्जा जमा होता है वह ग्लाइकोजन के रूप में, किसके रूप में होता है? ग्लाइकोजन के रूप में। So option D will be right answer. चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तर नंबर कि मानव शरीर का एकमात्र अंग जो पुनः विकसित या फिर पुनः सृजित हो सकता है सो वह आपका होता है लीवर, यानी कि लीवर आपका पुनः विकसित या फिर पुनः सृजित हो सकता है। So option C will be right answer on liver.
मानव शरीर का जो सबसे बड़ा अंग है वह कौन है आपका? लीवर यानी जिगर है। लीवर का वजन आपका डेढ़ के जी से आपका दो के जी के बीच होता है। लीवर से आपका पित्त रस का सिक्रेशन भी होता है। और दांत मानव के जीवन में दो बार आते हैं, एक बार आते हैं दूध के दांत जिसे बोलते हैं मिल्क टीथ, और एक बार आते हैं परमानेंट। मिल्क टीथ की संख्या बीस होती है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इकहत्तर नंबर कि in human body pancreas is a part of, यानी कि जो आपका अग्नाशय है वह किसका पार्ट है? सो आपका पार्ट है डाइजेस्टिव सिस्टम का। So option C will be right answer, digestive system. देखिए अग्नाशय जो है वह मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, और सबसे पहली बड़ी ग्रंथि कौन है? लीवर, और दूसरी आपका पेंक्रियाज। पेंक्रियाज आपका एंडोक्राइन भी है और साथ ही साथ आपका एक्सोक्राइन भी है। तो सबसे बड़ी इंडोक्राइन और एक्सोक्राइन ग्रंथि आपका कौन है? तो वह आपका अग्नाशय है। अगर आपके एग्जाम में अगर केवल पूछ दे कि सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है मानव शरीर की, तो वह होगा आपका लीवर। लेकिन यदि क्वेश्चन पूछे कि सबसे बड़ी आपकी जो है एक्सोक्राइन यानी कि बाह्य स्रावक ग्रंथि और इंडोक्राइन मतलब कि अंतःस्रावक ग्रंथि कौन है, तो आपका होगा पेंक्रियाज। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है बहत्तर नंबर का। देखिए तंत्रिका तंत्र में तंत्र शरीर का सबसे लंबा अंग है, और सबसे लंबा अंग कौन है आपका? तंत्रिका तंत्र। सेरिब्रम मानव शरीर का मस्तिष्क है, तो मानव शरीर का मस्तिष्क कौन है आपका? सेरिब्रम। चलिए देखते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है बहत्तर नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक गुर्दे की पथरी का निर्माण करने वाला सर्वाधिक सामान्य यौगिक है। सो देखिए गुर्दे में जो आपका पथरी होता है उसमें पाया जाता है calcium oxalate. So option A will be right answer, calcium oxalate. चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है तिहत्तर नंबर, एक मानव जीव में औसताना कितनी संवेदी कलिकाएं मौजूद होती है? सो मानव जीव में आपका अप्रोक्सली अप्रोक्सली जो है वह दो हज़ार से आठ हज़ार तक संवेदी आपकी पाई जाती है। So option A will be right answer, दो हज़ार से आठ हज़ार। जीव के विभिन्न भाग स्वाद के लिए विभिन्न प्रकार को दर्शाता है। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका नेक्स्ट क्वेश्चन चौहत्तर नंबर, प्रक्रिया के द्वारा आहार नाल में किस तरह का भोजन जाता है? सो आपका आहार नाल में अंतर्ग्रहण भोजन जाता है या फिर इंजेक्शन भोजन जाता है। So option A will be right answer. थोड़ा सा सीक्वेंस देख लीजिए, पहले आप भोजन को इंजेक्शन करेंगे मतलब कि अंतर्ग्रहण करेंगे, उसके बाद आपका भोजन का पाचन होगा, उसके बाद आपका भोजन का क्या होगा? अवशोषण, उसके बाद समांगीकरण होगा, फिर आपका जो मल त्याग होगा। चलिए देखते हैं फ्रेंड आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वयस्क मानव का पूरा पाचन तंत्र यानी मुंह से गुदा तक की टोटल लंबाई कितनी होती है? सो टोटल लंबाई आपकी होती है नौ मीटर या फिर तीस feet. So option D will be right answer, now metre.
आज के लिए इतना फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में डाइजेस्टिव सिस्टम पार्ट थर्ड में। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें और सॉरी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और आपके पास जितने भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स हैं उनमें इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो।